आज हम बात करेंगे बॉलीवुड के एक्टर वरुण धवन की वाइफ नताशा दलाल के बारे में और जानेंगे उन दोनों की लव स्टोरी। वैसे तो बॉलीवुड में आए दिन एक्टर और एक्ट्रेस के अफेयर्स के चर्चे होते रहते हैं, लेकिन कम ही कपल्स ऐसे होते हैं जो शादी तक पहुंच पाते हैं। और अगर प्यार बचपन का हो तो ये लव स्टोरी और भी खूबसूरत हो जाती है। जी हाँ, आपको बता दें कि वरुण धवन और नताशा दलाल की लव स्टोरी स्कूल से ही शुरू हुई थी। वैसे तो बचपन के प्यार को स्टार बनने के बाद लोग भूल जाते हैं या तो इग्नोर करने लग जाते हैं, लेकिन वरुण धवन ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। उन्होंने कभी भी अपने लाइफ से नताशा को दूर नहीं किया और इसीलिए अब वो दोनों की शादी हो चुकी है, वो दोनों एक साथ हैं। नताशा, वरुण और उनकी लव स्टोरी को करीब से जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें। प्रेम कहानी जानने से पहले जान लेते हैं नताशा दलाल के बारे में सब कुछ। नताशा दलाल का जन्म 16 मार्च उन्नीस सौ नवासी को हुआ। नताशा के पापा का नाम राजेश दलाल है, जो कि एक बिजनेसमैन है। उनकी माँ हाउसवाइफ है, जिनका नाम गौरी दलाल है। नताशा ने अपना स्कूल मुंबई से ही किया और इसके बाद उन्होंने न्यूयॉर्क से फैशन डिजाइनर का कोर्स भी किया। कोर्स कंप्लीट करने के बाद नताशा वापस मुंबई आ गई। मुंबई में नताशा ने साल 2013 में अपना एक फैशन ब्रांड ओपन किया, जिसका नाम उन्होंने नताशा दलाल रखा। नताशा का ये फैशन ब्रांड ज़्यादातर लहंगा के लिए जाना जाता है। नताशा एक अच्छी फैशन डिज़ाइनर होने के साथ साथ एक अच्छी मॉडल भी हैं। नताशा का ब्रांड भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है और वो बहुत सालों से वरुण के साथ रिश्ते में भी रही हैं। इसके बावजूद वो लाइमलाइट की दुनिया से रहना दूर ही पसंद करती हैं और इसीलिए वरुण ने भी कई सालों तक अपने रिलेशनशिप के बारे में चर्चा नहीं की थी। जी हाँ, आपको बता दें कि बॉलीवुड की कई सारी एक्ट्रेस की ड्रेसेस भी नताशा के ही ब्रांड से तैयार होती है। अगर आप नताशा के डिज़ाइनर ड्रेस देखना चाहते हैं तो आप उनके इंस्टाग्राम पर जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए अब जान लेते हैं वरुण और नताशा की लव स्टोरी के बारे में। तो आपको बता दें कि वरुण और नताशा सिक्स क्लास से ही एक ही स्कूल में पढ़े हैं और वहीं पे उन्होंने एक दूसरे को देखा पहली बार। हालांकि तब से ये लव स्टोरी शुरू नहीं हुई थी। क्लास सिक्स से इलेवेंथ तक वो दोनों हेलो हाय वाले ही फ्रेंड्स थे बस। वरुण ने एक टॉप शो में बताया कि जब वो और नताशा इलेवेंथ क्लास में थे तभी दोनों मानेक जी कूपर स्कूल में बास्केटबॉल खेलने गए थे। आपको बता दें कि मैच के दौरान जब ब्रेक हुआ तो वो दोनों कैंटीन में गए। वरुण बताते हैं कि कैंटीन में मैंने नताशा को चलते देखा, वहाँ वो बहुत प्यारी लग रही थी। और उसी टाइम वरुण को रियलाइज़ हुआ कि उन्हें नताशा से प्यार हो गया है। उस टाइम नताशा उनके कॉलेज की सबसे सुंदर लड़की थी, जिसे हर कोई डेट करना चाहता था। आपको बता दें कि वरुण धवन को हमेशा यही लगता था कि नताशा को तो पटाना उनके बस से बाहर है। वो नताशा से हर टाइम बात करने की कोशिश करते थे, लेकिन थोड़ा झिझकते भी थे, क्योंकि उस टाइम नताशा का बॉयफ्रेंड था। वरुण नताशा के साथ ही हमेशा बैठते थे, भले ही उनके बगल में नहीं बैठते थे, लेकिन नताशा के पास ही बैठते थे, चाहे कैंटीन हो चाहे क्लास हो, या तो ऐसी जगह बैठते थे जहाँ से नताशा उन्हें देख सके। लेकिन नताशा उन्हें हर बार इग्नोर कर देती थी। वरुण को लगा कि ऐसे तो नताशा उन्हें कभी भी भाव नहीं देंगी, तो वरुण ने एक प्लान बनाया और सोचा कि अब वो नताशा को इग्नोर करेंगे।
और वरुण धवन ने ऐसा ही किया। वरुण धवन का फॉर्मूला काम कर गया। और तब नताशा ने वरुण को भी काफ़ी ज़्यादा नोटिस करना शुरू कर दिया। इसके बाद जब वरुण ने नताशा से अपने प्यार का इजहार किया, तब नताशा ने रिलेशनशिप में आने से मना कर दिया, इसी रीजन से क्योंकि उनका बॉयफ्रेंड था। वरुण बोलते हैं कि मैंने फिर भी हार नहीं मानी क्योंकि नताशा का बॉयफ्रेंड ही तो था, पति थोड़ी था जो हमेशा साथ रहता। ऐसे ही वरुण ने नताशा को तीन चार बार और प्रपोज किया, जहाँ उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया, पर फाइनली वरुण का इतना सारा प्यार देखकर नताशा ने हाँ बोली दी। इसके बाद दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे। वरुण धवन बताते हैं कि जब नताशा ग्रेजुएशन के लिए न्यूयॉर्क गई थी, तब मैं उन्हें बहुत मिस करता था। फिर जब ग्रेजुएशन ख़त्म करके नताशा वापस आई, तब वरुण बहुत ज़्यादा खुश हो गए और सबसे पहले तुरंत नताशा से मिलने गए। वरुण और नताशा की ब्रेकअप की खबरें मीडिया में काफ़ी ज़्यादा फैल रही थी, जब आलिया और वरुण धवन एक साथ काफ़ी सारी फिल्में कर रहे थे। जी हाँ, आपको बता दें कि मीडिया में तो ऐसी भी खबरें आने लगी थी कि आलिया भट्ट के ही चक्कर में वरुण धवन ने नताशा दलाल को छोड़ दिया है। जब ये बात काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई तो वरुण धवन ने खुद ही सोशल मीडिया पर आकर बताया कि आलिया भट्ट और मैं एक दूसरे को डेट नहीं कर रहे हैं, हम लोग बस एक अच्छे फ्रेंड्स हैं। आपको बता दें कि वरुण धवन ने पहली बार अपने और नताशा के रिश्ते का खुलासा करण जौहर के एक शो कॉफ़ी विद करण में किया था। नताशा और वरुण धवन पहले भी एक दूसरे के साथ काफ़ी बार देखे जा चुके थे, लेकिन इन दोनों ने अपने रिश्ते का खुलासा अभी तक नहीं किया था। आपको बता दें कि करण जौहर के शो में वरुण धवन ने बोला था कि हम दोनों काफ़ी दिनों से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और हम दोनों तो शादी भी करेंगे। इसके पहले नताशा और वरुण साथ नजर भी आने लगे थे और नताशा उन वरुण धवन की फैमिली के साथ भी देखी गई। 24 जनवरी 2021 को वरुण धवन और नताशा दलाल ने शादी कर ली, जिसकी फ़ोटो उन दोनों ने सोशल मीडिया पर भी अपलोड करी है। हालांकि शादी 2020 में ही होने वाली थी, लेकिन कोरोना और लॉकडाउन के चलते इन दोनों ने एक साल शादी को ड्रॉप करने का फैसला लिया। वरुण नताशा के बारे में बोलते हैं कि मुझे नताशा में सबसे ज़्यादा उनकी ऑनेस्टी पसंद है और वो मैंने उसी से सीखी है और उसी से मैंने ऑनेस्टी की अहमियत समझी है। उन्होंने शादी करने का फैसला तब किया जब उन्होंने अपने भैया और भाभी और उनकी प्यारी सी बेटी पर ध्यान दिया। वरुण धवन की उम्र चौंतीस साल है और नताशा की बत्तीस, दोनों लगभग सेम ही एज के हैं। यहाँ आपको बता दें कि वरुण धवन का जन्म कोई बहुत ज़्यादा अमीर खानदान में नहीं हुआ था। तब वरुण धवन के पापा डेविड धवन बॉलीवुड में एज अ डायरेक्टर काम ढूंढ ही रहे थे। वरुण धवन के बचपन में ही वरुण धवन के पापा डेविड धवन डायरेक्टर बन गए थे, पर तब डायरेक्टर्स को उतने ज़्यादा पैसे नहीं मिलते थे, इसीलिए उन्होंने अपने चाइल्डहुड के कई साल वन बी एच के फ्लैट में ही बिताए थे। उन्होंने अपनी पढ़ाई मुंबई से की और उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन यूके से कंप्लीट की। वरुण बचपन से बॉलीवुड में एक्टर नहीं बनना चाहते थे, लेकिन उनको कॉमेडी करने का काफ़ी शौक था। वो अपनी टीनेज में भी यही चाहते थे कि वो कोई कॉमेडियन बने।
क्या कह रहे हो आप?
भाई ये गाना है ना स्वैग से स्वागत, तो मैंने प्लानिंग किया कि ये गाना मैं 20 साल बाद करूंगा एक फिल्म में जिसका नाम होगा टाइगर आज भी जिंदा है। वो तो मैं भी कर सकता हूँ।
वरुण ने कपिल शर्मा शो में भी कहा था कि एक्टर तो बहुत है, लेकिन कपिल जी जो आप करते हो वो हर कोई नहीं कर सकता है। आपको बता दें कि वरुण धवन ने सबसे पहले धोबी गाय और लाइफ आउट का ऑडिशन दिया था, जहां पर उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। जब उनके पापा डेविड धवन को ये पता चला कि वरुण धवन ने इन दो मूवीज का ऑडिशन दिया है, उन्होंने बोला वरुण से कि तुम्हें ऐसी फिल्मों से अपना करियर स्टार्ट नहीं करना चाहिए। अगर तुम्हें बड़ा एक्टर बनना है तो तुम्हें बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस में जाके अपना करियर को स्टार्ट करना चाहिए। जी हाँ, आपको बता दें कि इसके बाद वरुण धवन करण जौहर की film my name is Khan में असिस्टेंट डायरेक्टर रहे। वहीं उनकी मुलाकात एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा से हुई और दोनों ही अच्छे दोस्त बन गए। तो फिर करण जौहर ने ये देखकर सोचा कि सिद्धार्थ मल्होत्रा वरुण धवन को किसी मूवी में कास्ट करते हैं, तो उन्होंने स्टूडेंट ऑफ the year में इन दोनों को ही कास्ट कर दिया। मूवी भी बहुत ज़्यादा सुपर हिट हो गई। उन्हें लगा कि डेब्यू करने के लिए इससे अच्छा मौका और क्या हो सकता है। वरुण धवन की पहली ही मूवी सुपर हिट हो गई और फिर उसके बाद वरुण धवन के पास ढेर सारे मूवी के ऑफर्स आने लगे। अगर आपको Varun Dhawan और नताशा दलाल की लव स्टोरी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
एशिया का सबसे बड़ा केपी जिसको कायस्थ समाज के नाम से भी जाना जाता है।